इग्नू के द्वारा graduation, MA, master degree, certificate programme या किसी भी डिप्लोमा कोर्स में एडमिशन कराने के लिए आप राजी हैं तो आप वेबसाइट पर आकर एडमिशन के लिए फॉर्म भर सकते हैं। लास्ट डेट है 30 जून 2024। 24 में एडमिशन कराना चाहते हैं तो इग्नू से तो इस फॉर्म को भर सकते हैं। सबसे पहले इस पोस्ट पर आना होगा। इस पोस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जहां से क्लिक करके आप विजिट कर सकते हैं। यहां पर देखिए इग्नू बी एडमिशन लिखा हुआ है, क्लिक here के बटन पर क्लिक कर देना है। आपके सामने यह पेज ओपन हो जाएगा, यहीं से सभी एडमिशन होंगे। और यहाँ पर देखिए इंस्ट्रक्शन भी आपको पढ़ लेना है कि कितने केबी तक आपको अपलोड करने होंगे फोटोग्राफ, सिग्नेचर और एजुकेशनल सर्टिफिकेट। ऊपर में दिया गया है प्रोग्राम इन्फॉर्मेशन, इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर देखना है कि आप किसके लिए एडमिशन कराना चाहते हैं। आप जिस कोर्स के लिए एडमिशन कराना चाहते हैं उसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए थ्री वर्ष ये है Bachelor of Arts (History), इस पर क्लिक कर देना है जिसके लिए आप एडमिशन कराना चाहते हैं। यहाँ पर डिटेल्स आपको पता चल जाएगा कि यह किस मीडियम में है और कितने ईयर का कोर्स है। तो यहाँ पर देखिए यह भी बताया गया है फी स्ट्रक्चर को आप रीड आउट कर सकते हैं। पर रजिस्ट्रेशन पर आपको इतना देना होगा थ्री ईयर तक। और यहाँ पर देखिए स्टडी सेंटर और रीजनल सेंटर का नाम दिए गए हैं, तो यहाँ से आप लिस्ट देख सकते हैं। तो एडमिशन कराने के लिए आपको यहाँ पर देख लेना है कि किसके लिए आप एडमिशन करा रहे हैं। यहाँ पर एलिजिबिलिटी है, देखिए बारहवीं है, इसके समक्ष यदि आप योग्यता रखते हैं तो एडमिशन ले सकते हैं। तो आपको होम पेज पर आ जाना है। होम पेज पर आने के बाद में यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन करना है। तो सबसे पहले आपको click here for new registration पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर यूजर नेम, जो भी यूजर नेम आप डालना चाहते हैं डाल सकते हैं। यहाँ पर एप्लीकेंट नेम दर्ज कर देना है और यहाँ पर देखिए ईमेल आईडी दर्ज कर देना है। जो भी ईमेल आईडी आप दर्ज कर देंगे कंफर्म ईमेल आईडी कर देना है। यहाँ पर पासवर्ड दर्ज कर देना है, पासवर्ड कंफर्म कर देना है। टेन डिजिट का मोबाइल नंबर दर्ज कर देना है और यहाँ पर कंफर्म कर देना है। इसके बाद कैप्चा देखकर दर्ज कर देना है और यहाँ पर देखिए रजिस्टर बटन पर क्लिक कर देना है। रजिस्ट्रेशन करते ही यहाँ पर your account is create successfully का मैसेज आ जाता है। आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गया है। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पर पासवर्ड और यहाँ पर कैप्चा दर्ज करके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद इस तरह का इंटरफेस दिखाई देता है। इंस्ट्रक्शन को पढ़ लेना है। यहाँ पर देखिए आई है पर टिक करना है। इसके बाद में सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए personal details, program qualification, course, correspondence details, upload, preview और फी पेमेंट करना है। यहाँ पर आपको मदर्स नेम दर्ज कर देना है। यहाँ पर आपको गार्जियन सिलेक्ट करना है और यहाँ पर मदर्स नेम दर्ज कर देना है। डेट ऑफ बर्थ इस कैलेंडर के माध्यम से आपको सिलेक्ट कर देना है। जो भी डेट ऑफ बर्थ है आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। कैटेगरी यहाँ से सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको मेल फीमेल सिलेक्ट करना है। यहाँ पर एरिया सिलेक्ट करना है और यहाँ पर देखिए मिनरिटी आपको यस नो में जवाब देना है। रिलीजन सिलेक्ट करना है और यहाँ पर मैरिटल स्टेटस आपको सिलेक्ट करना है। सोशल स्टेटस यहाँ पर सिलेक्ट करना है। यहाँ पर अल्टरनेट, अल्टरनेट ईमेल आईडी है तो दर्ज करें, नहीं तो छोड़ दें। अल्टरनेट मोबाइल नंबर है तो दर्ज करें, नहीं तो छोड़ दें।
अदर डिटेल्स में आपको डिसेबिलिटी यस नो में जवाब देना है। यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट स्टेटस आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर यदि स्कॉलरशिप आप कहीं से ले चुके हैं तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है, नहीं लिए हैं तो छोड़ दीजिए और सबमिट बटन पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर डिटेल्स आपका दिखाई देगा, प्रीव्यू चेक कर लीजिए। एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, नहीं करना चाहते हैं सब कुछ ठीक है तो नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ से प्रोग्राम सिलेक्ट करना है, बैचलर डिग्री सर्टिफिकेट जिसमें आप अप्लीकेबल है और आप आवेदन करना चाहते हैं। यहाँ से स्टडी मोड यहाँ पर सिलेक्ट करना है ओडीएल, और यहाँ पर देखिए प्रोग्राम सिलेक्ट करना है। यहाँ पर देखिए मैं Bachelor of Arts सिलेक्ट करने वाला था हिस्ट्री से, तो यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर दिया हूँ। यहाँ पर रीजनल कोड यहाँ पर सिलेक्ट करना है, जहाँ पर भी आप एडमिशन लेने के बारे में सोच रहे हैं तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर स्टडी सेंटर कोड सिलेक्ट कर लेना है जिसके लिए आप एप्लीकेबल हैं, जहाँ पर आप जाना चाहते हैं। यहाँ पर मीडियम आपको सिलेक्ट कर लेना है इंग्लिश हिंदी। और यहाँ पर देखिए इग्नू में ऑलरेडी प्रोग्राम से आप बिलोंग करते हैं, कुछ प्रोग्राम करते हैं इग्नू से, तो यहाँ पर यस नो में जवाब देना है और सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। यदि आपका डिटेल्स गलत है तो यहाँ से एडिट कर सकते हैं, सही है तो नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए क्वालिफिकेशन सिलेक्ट करना है तो क्वालिफिकेशन यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है। कौन सा सब्जेक्ट आपका था तो यहाँ पर आपको चूज कर लेना है। आर्ट्स में चूज कर लेता हूँ। पासिंग ईयर यहाँ पर सिलेक्ट करना है, जिस ईयर में आप पास हुए हैं उसको आप सिलेक्ट कर देना है। यहाँ पर डिवीजन सिलेक्ट करना है और यहाँ पर देखिए मार्क्स सिलेक्ट कर देना है, जितना मार्क्स आपको प्राप्त है। यहाँ पर बोर्ड कोड सिलेक्ट कर देना है, जहाँ से आप पास हुए हैं आपको सिलेक्ट कर देना है। यहाँ पर आपको रोल नंबर टाइप कर देना है, यहाँ पर आपको रोल नंबर टाइप कर देना है। इसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। यदि एडिट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, सब कुछ सही है तो नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए कोर्स आ गया तो कोर्स का सिलेक्ट करना है। पहले से कंपलसरी कोर्स यहाँ पर देखिए सिलेक्ट है तो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है, जो भी आपको पसंद है आप सिलेक्ट कर लेंगे अपने पसंद के अनुसार। यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है जिस कोर्स में आप एप्लीकेबल हैं। आप गूगल में भी सर्च करके कोर्स के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। एडिट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, एडिट बटन पर क्लिक करके इसके बाद नेक्स्ट कर देना है। कॉरेस्पॉन्डेंस डिटेल यहाँ पर आपको एड्रेस टाइप करना है, जो भी एड्रेस है आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर देखिए पोस्ट ऑफिस सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद सबमिट कर देंगे। यहाँ पर देखिए एडिट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो नेक्स्ट बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे। और इन सभी में आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है तो सबसे पहले पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करना है। तो यहाँ पर देखिए सिलेक्ट फाइल पर क्लिक कर देना है, जहाँ पर भी फोटो है सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में स्टार्ट अपलोड पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर फोटो आ जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर देखिए सिग्नेचर है जो कि 100 के बी के अंदर होना चाहिए जेपीजी फॉर्मेट में, तो यहाँ पर अपलोड कर देंगे। इसके बाद मैट्रिक का सर्टिफिकेट यहाँ पर देखिए टेन का सर्टिफिकेट अपलोड कर देंगे। इसके बाद अदर में आप कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह आधार कार्ड अपलोड करना चाहते हैं तो करके छोड़ देंगे, आपके लिए बेहतर होगा। देखिए मैं डॉक्यूमेंट को अपलोड कर दिया हूँ, स्क्रॉल करना है। यहाँ पर एडिट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो नेक्स्ट। यहाँ पर देखिए प्रीव्यू दिखाई देगा फॉर्म के, मॉडिफाइड करना चाहते हैं जिस कॉलम में पर्सनल डिटेल्स में या प्रोग्राम में, तो यहाँ पर देखिए मॉडिफाइड द सेक्शन पर क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। सब कुछ सही है तो स्क्रॉल डाउन करना है।
सबसे नीचे आने के बाद में I agree पर टिक कर देना है। इसके बाद में save and proceed for payment पर क्लिक कर देना है। यहाँ से ओके बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए गेटवे सेलेक्ट कर लेना है। देखिए go to payment gateway one पर मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पर चूज करना है कि कैसे आप पेमेंट करना चाहते हैं। तो नेट बैंकिंग है, डेबिट कार्ड है, जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं प्रोसीड बटन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद में रीडायरेक्ट कर देगा आपके ऑफिशियल बैंक के website पर। यहाँ पर लॉगिन आईडी से पासवर्ड से आपको लॉगिन करके पेमेंट का भुगतान कर देना है। पेमेंट का भुगतान करने के बाद आप यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। यदि आप पेमेंट नहीं किए होंगे तो कंटिन्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करके पेमेंट कर सकते हैं। ट्रांजैक्शन यहाँ पर देखिए दिखाई दे रहा है। यदि आप चेक करना चाहते हैं तो चेक स्टेटस पर क्लिक करके कर सकते हैं। इस वीडियो में बताया हूँ इग्नू के द्वारा अभी भी पोर्टल खुले हुए हैं। यदि आप बीएससी, एमएससी जहाँ भी एडमिशन लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। इस वीडियो में बहुत कुछ जानकारी शेयर कर दिया हूँ। मुझे उम्मीद है कि अपडेट आपको पसंद आई होगी। इसी तरह से नए नए अपडेट प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा आप टेलीग्राम और Whatsapp Group को ज्वाइन कर लीजिए। तो मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद।